Ranchi शहर कोरोना संक्रमण से बुरी तरह घिरा है। ऐसे में शहर की सरकार ने हाल के दिनों में बैठक बुलाकर, कई ऐसी आपात बैठक बुलाकर कुछ महत्वपूर्ण फैसले लिए थे, जिसमें ऑक्सीजन सिलेंडर खरीदने, सैनिटाइजेशन वाहन और हर वार्ड में जरूरी दवाओं की उपलब्धता की बात थी। लेकिन इन दिनों Ranchi नगर निगम में सन्नाटा पसरा है। कारण है ज्यादातर लोगों को का संक्रमित होना। ऐसे में जब शहर को जरूरत है तो खुद निगम ही क्वारंटीन हो गया है। Ranchi नगर निगम कार्यालय में सन्नाटा पसरा है। तस्वीरें आप देख सकते हैं। कई काम अभी नगर निगम के जिम्मे था, लेकिन इस महामारी ने नगर निगम के भी कई कर्मचारियों को अपनी चपेट में ले लिया है। सहयोगी अंकुर जुड़े हुए हैं इस मामले पर अपडेट के साथ। अंकुर, कई ऐसे काम थे जो इस महामारी काल में नगर निगम को करने थे, लेकिन अब नगर आयुक्त कोरोना संक्रमित, इसके अलावा कई और कर्मचारी यहां कोरोना संक्रमित, खुद क्वारंटीन है नगर निगम। ऐसे में बड़ी दिक्कतें हैं जो काम, जो जिम्मा लिया है नगर निगम ने उसे पूरा करने में।
बिल्कुल आशा, आपने बिल्कुल सही कहा कि जिस तरीके से जो जिम्मेदारी थी अभी फिलहाल नगर निगम की वो काफ़ी अहम थी और ऐसे में अभी नगर आयुक्त का संक्रमण संक्रमित हो जाना, साथ ही साथ अपर नगर आयुक्त राजेश कुमार भी संक्रमित है, वहीं उप नगर आयुक्त कुंवर सिंह पाहन भी जो है कोरोना पॉजिटिव हो गए हैं। तो ऐसे में कहीं ना कहीं बात करें तो जिस तरीके से Ranchi नगर निगम को अभी काम करना था वो काम अब नहीं होगा, चूंकि तीन दिन पहले ही स्थायी समिति की बैठक हुई थी, मेयर ने इसकी अध्यक्षता की थी, वर्चुअल तरीके से ये मीटिंग हुई थी जिसमें सभी अधिकारी और डिप्टी और डिप्टी मेयर और मेयर जो है वो शामिल हुए थे और इसमें यह निर्णय लिया गया था कि कोरोना के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए दो एम्बुलेंस, दो शव वाहन, शमशान के लिए लकड़ी और ऑक्सीजन जो है उसकी खरीदारी जो है Ranchi नगर निगम करेगी। लेकिन अब चूंकि अधिकारी जो हैं वो कोरोना संक्रमित हो गए हैं, ऐसे में अब कब इन चीज़ों की खरीदारी होगी और ऐसे में संक्रमण जो है वो काफ़ी बढ़ रहा है, तो Ranchi नगर निगम अब इन सब चीज़ की खरीदारी कब करता है और जनता जो है इंतजार करेगी। लेकिन कहीं ना कहीं जिस तरीके से सभी संक्रमण हो गए हैं और मेयर का ये दावा था, मेयर ने ये चिंता भी व्यक्त की थी और लगातार मेयर जो है वो बैठक कर रही थी, लेकिन अब जो है मेयर की बात करें तो Ranchi नगर निगम में मेयर भी अब यहाँ पर नहीं आ रही है, वहीं डिप्टी मेयर भी मौजूद नहीं है। तो कहीं ना कहीं जिस तरीके से दावे किए गए थे कोरोना के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए Ranchi नगर निगम बहुत ही चिंतित दिखा था और ऐसे में मेयर ने कई दावे किए थे। मेयर ने कहा था, साफ कहा था कि शमशान के लिए लकड़ी जो है वो जुगाड़ की जाएगी, वो उसकी खरीदारी की जाएगी, साथ ही साथ दो एम्बुलेंस के साथ साथ दो शव वाहन भी खरीदे जाएंगे, वहीं ऑक्सीजन की कमी नहीं होगी उसकी भी खरीदारी जो है वो की जाएगी, साफ मेयर ने कहा था। लेकिन अब जो है ऐसा लग रहा है कि इन सब चीज़ों को खरीदने के लिए महीनों लग जाएंगे, क्योंकि जिस तरीके से अधिकारी जो हैं उनको उनकी संक्रमण होने की सूचना जो है वो मिल रही है। तो ऐसे में अब जो जितने भी जरूरत सामानें हैं कोरोना से लेकर के वो Ranchi नगर निगम जो है अब लगता है कि महीनों लग जाएंगे, क्योंकि जिस तरीके से नगर निगम में सन्नाटा जो है वो पसरा हुआ है, कोई अधिकारी नगर निगम में आपको नहीं दिखेंगे, कर्मचारी को छोड़ करके कोई अधिकारी आपको किसी अपने अपने कमरों में नहीं मिल।
लेकिन अंकुर, ये तमाम चीजें तो बेहद जरूरी थी। ऐसे में ये जो मेडिकल इमरजेंसी है, ये महामारी है, इस वक्त क्या जो साइनिंग अथॉरिटी है उसे चेंज नहीं किया जा सकता है? क्या मेयर खुद निर्णय नहीं ले सकती या फिर किसी और को ये जिम्मा नहीं दिया जा सकता है?
बिल्कुल सही बात कहा आपने आशिया। मैं आपको बता दूं कि जिस तरीके से अगर अधिकारी कोरोना पॉजिटिव हो रहे हैं तो कहीं ना कहीं यहाँ पर Ranchi नगर निगम जो है अगर निर्देश अधिकारी अगर टेलीफोनिक निर्देश भी दे देते हैं तो यहाँ की जो हेल्थ ऑफिसर है डॉक्टर किरण कुमारी, उनका जो दायित्व बनता है कि वो किस तरीके से सुचारू रूप से राजधानी Ranchi में Ranchi नगर निगम द्वारा जो काम रुका हुआ है उसे करे। लेकिन मैंने डॉक्टर किरण कुमारी को भी फोन लगाया तो उन्होंने अपना फोन जो है वो नहीं रिसीव की है, तो कहीं ना कहीं उनकी जानकारी नहीं है और ना ही वो नगर निगम के कार्यालय में है। तो अब ये देखना ये होगा, भले ही अधिकारी जो है वो संक्रमित हो गए हैं, लेकिन मैं आपको बता दूं कि Ranchi की जो मेयर हैं वो अपने घर में ही क्वारंटीन हो गई हैं, वो घर से बाहर नहीं निकल रही है, ना ही पत्रकारों से वो मिल रही हैं। तो कहीं ना कहीं नगर निगम का ये दायित्व बनता है कि जिस तरीके से Ranchi की जनता परेशान हो रही है, जिस तरीके से नगर निगम ने कहा था कि लकड़ी की कमी नहीं होने दिया जाएगा, साथ ही साथ ऑक्सीजन की कमी नहीं होगी, एम्बुलेंस की कमी नहीं होगी, तो इन सब चीजों को लेकर के जनता भी इंतजार कर रही थी। लेकिन अब लगता है कि इन सब चीज ये सब चीज जो है अब महीनों के बाद जो है Ranchi नगर निगम खरीदेगी। लेकिन ऐसे में जिस तरीके से कोरोना महामारी जो है अभी फैल रहा है, जिस तरीके से राजधानी Ranchi में मौतें हो रही है, तो कहीं ना कहीं बात करें तो काफी जो है जरूरत थी Ranchi नगर निगम, Ranchi नगर निगम की जरूरत जो है काफी शहर की जनता को थी। लेकिन अब लगता है कि महीनों लग जाएंगे क्योंकि सभी अधिकारी जो है वो वो कोरोना संक्रमित हो गए। और मैं आपको बता दूं कि सफाई कर्मी जो है वो काफी अच्छा काम कर रहे हैं, सुबह में सभी घरों को सैनिटाइज कर रहे हैं, सभी स्कूल और सभी कॉलेजेस को सैनिटाइज कर रहे हैं, बाकी जितने भी दुकानें हैं ये कर्मचारी जो है वो काम कर रहे हैं, लेकिन सिर्फ जो है बिना अधिकारियों के ये काम कर रहे हैं, बिना दिशा निर्देश के काम कर रहे हैं। और मैं आपको सीधे तौर पर बता देता हूं कि Ranchi नगर निगम अब भगवान भरोसे है। ऐसे में अभी अधिकारियों का कोरोना पॉजिटिव हो जाना यह संदेश दे रहा है कि अभी फिलहाल जो है Ranchi नगर निगम असहाय है और अभी फिलहाल Ranchi नगर निगम जनता के लिए कुछ नहीं कर पाएगी। जी आशिया।
शुक्रिया अंकुर इस तमाम जानकारी के लिए। तो फिलहाल खुद ही नगर निगम क्वारंटीन है और जो हालात बने हुए ऐसा नहीं लगता कि जो जिम्मा नगर निगम ने उठाया था फिलहाल इस महामारी के दौरान वो कहीं से भी पूरा होने जा रहा है, जिससे स्थिति और भी विकराल होती जाएगी, क्योंकि जिन्हें काम करना है, जो ऑपरेशनल अधिकारी हैं वो खुद संक्रमण की चपेट में आ रहे हैं।